हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 17 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 6 सितंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वर्कशीट।
वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Dear children, last week we read stanza 1 of the poem a house a home. Now let us read stanza 2 of the poem. हमने पिछली वर्कशीट में देखा था अ हाउस अ होम का एक फर्स्ट पैराग्राफ दिया गया था जिसे हमने समझा था। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया है आज की वर्कशीट में। What is a home? It is loving and family and doing for other. It's brother and sister and father and mothers. It's unselfish act and kindly sharing and showing your loved ones you are always caring. तो बेटा इसमें आपको क्या बताया गया है, यहाँ पे आपको होम के बारे में बताया गया। व्हाट इज़ अ होम, कि होम क्या होता है। होम वो है जहाँ पे फैमिली रहती है, एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं, ब्रदर सिस्टर फादर मदर सब मिलकर रहते हैं। अनसेल्फिशनेस होती है, जहाँ पे कोई सेल्फिशनेस नहीं होती है, सब शेयरिंग की जाती है और एक दूसरे का बहुत ध्यान रखा जाता है, एक दूसरे की केयर की जाती है। तो उसे हम क्या कहते हैं बेटा, होम। उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, होम। जहाँ पर फैमिली मिलकर रहती है उसे हम क्या कहते हैं, home. Draw a picture of your house and colour it. तो बेटा यहाँ पे क्या करना है, आपको अपने हाउस की एक पिक्चर बनानी है और उसको क्या करना है, सुंदर सुंदर कलर से उसको कलर करना है, ठीक है। तो ये काम आप खुद करिएगा, सुंदर सा यहाँ पे एक हाउस बनाइएगा। तो आगे देखते हैं, आइए क्या दिया गया है आपकी वर्कशीट में बेटा। The word house and home don't mean the same. देखिए हम कई बार क्या करते हैं बेटा, हाउस और हम क्या करते हैं, होम को सेम मीनिंग करते हैं, लेकिन हाउस और होम क्या है, डिफरेंट मीन्स है, दोनों के मीनिंग क्या है, डिफरेंट है। Brick, cement, wood, glass make a house. It has door, window, chimneys etcetera. तो क्या कहते हैं हाउस, हाउस हम किसे कहते हैं, एक सीमेंट, वुड और ग्लास, ब्रिक से बना हुआ जिसमें डोर, विंडोज और चिमनी होती है, उसे हम क्या कहते हैं, हाउस कहते हैं। मतलब एक जो मकान है उसे हम क्या कह सकते हैं, उसे हम हाउस कहते हैं। Where is a home is made up of a beautiful family. बल्कि जो होम है वो किससे बना होता है, ए ब्यूटीफुल फैमिली से। A family consist of father, mother, brother and sister. Family में कौन कौन होते हैं, father, mother, brother and sister. All members of the family are deeply attach to each other. सभी फैमिली मेंबर्स क्या होते हैं, एक दूसरे से डीपली अटैच होते हैं, एक दूसरे से जुड़े होते हैं, एक दूसरे की फीलिंग्स को समझते हैं। They have love and care for each other. और हर किसी के लिए भाई बहन मम्मी पापा सबके लिए क्या होता है, प्यार होता है और केयर होती है।
They share their feeling with each other, वो अपनी बातें करते हैं एक दूसरे के साथ में, अपनी फीलिंग शेयर करते हैं। तो आप लोगों को होम एंड हाउस में डिफरेंस समझ में आ गया होगा बेटा। तो आगे देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर बेटा। Based on your reading the poem, complete the following sentence by choosing the correct answer. A home is made, किससे बना होता है होम बेटा? सीमेंट से नहीं, चिमनी से नहीं, ब्रिक से नहीं, लव एंड केयर से। होम किससे बनता है बेटा? लव एंड केयर से। अ हाउस हैज अ, हाउस में क्या होता है बेटा? देखो हाउस में मैंने बताया था जो भी मकान होता है, मकान के लिए जो चीज़ें चाहिए होती है उसे हम हाउस कहते हैं। तो हाउस में क्या होता है? रूफ होता है। जबकि ब्रदर, सिस्टर एंड फादर किस में होंगे? होम में होंगे। जब हम फैमिली की बात करेंगे तब हम होम काउंट करेंगे, ठीक है। A home has, choose all the correct option. आपको सारे के सारे जो करेक्ट ऑप्शन है उस पर टिक लगाना है। होम में क्या होते हैं? फादर होंगे, मदर होंगे एंड ब्रदर एंड सिस्टर होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है question, the best thing about my home. आप अपने होम के बारे में, अपने फैमिली के बारे में, होम के बारे में बेस्ट थिंग बताइए। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर। तो देखिए क्या होगा बेटा इसका answer, my home is made up of a beautiful family. मेरा घर किससे बना है? ब्यूटीफुल फैमिली से। All family members are deeply attached to each other, they have love and care for each other. तो आपके होम की बेस्ट क्वालिटी क्या है? यही है कि वो ब्यूटीफुल फैमिली से बना है और डीपली अटैच है every members, and they love and care for each other. तो ये उसका लास्ट जो क्वेश्चन है उसका आंसर है बेटा। तो बेटा आज की वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.